नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबका भद्रा इस अकाडवी में आज का डेट है 15th of December 2022 and Pridams Focused Current Affairs के News Discussion में मैं शुवधीप आप सभी का स्वागत करता हूँ डाउनलोडिंग लिंक जो रहने वाला इस PDF का वो नीचे Description Session में लगा दिया जाएगा आप वहां से जाकर इसको डारेक्ली डाउनलोड भी कर सकते हैं सबसे पहला यहां पर नीउस देख लेता हैं इंडिया एक्सप्रेस से तरिपूरा के उनकोटी उनकोटी के रिलेटेड है आपको पता होगा ना अंकोरवट टेंपल राइट तरिपूरा के उनकोटी है उसको कहा जाता है नौर्थीस्ट का हमारा अंकोरवट और सीख किया जारा है इसको as to be designated as UNESCO का वर्ल्ड हेरिटेज साइट उनकोटी यह एक शैवाइट पिल्ग्रिमेट साइट है जो क्या एक जाइगांटिक आप देख रहो हो यह जाइगांटिक रॉक कट स्क्लप्चर है और इसका एक डिस्टिंक्ट मॉंगोलाइट फीचर भी है क्योंकि यह जो जो भी आपकर सामने से देखेगा ना यह डिस्पले करेगा अलमोस्ट सेम मिस्टिकल चाम एज फिगर ऑफ दा अंकोरवाट टेंपल इन कमबोडिया इसलिए तो इसलिए तो इसको कहा जाता है हमारे नौर्थीस्ट का अंकोरवाट ना सवाल होता है उनाकोटी नाम का क्या मतलब है पहले तो बात देखो यह हमारा जो तरिपूरा है ना तरिपूरा को यह उनाकोटी डिस्टिक्ट में है उनाकोटी मतलब वन लस दने करोर मतलब बंगाली और हिंदी में जो है ना उना कोटि मतलब एक करोर से एक कम, मतलब ये बिलीव किया जाता है, that these many rock carvings are present, that is 99,99,999, मतलब एक करोर से कम जो है, rock carvings यहाँ पर present है, ऐसा माना जाता है, और in the local Kodoboruk language, it is also known as Subraikhung, Kodoboruk language आपको पता है न, ये बिसिकली तरिपुरा में इस्तमाल किया जाता है, तो उस में, उस languages में इसको Subraikhung के नाम से भी जानता है, now, इसका cultural significance क्या है, मैंने पहली बोला न, ये Lord Shavite, you know, figure है, so, yes, Hindu mythology में, Lord Shiva was going to Khasi, along with 1 करोर gods and goddesses, and he made a night halt at this location, ऐसा माना जाता है, रात को उन्होंने यहाँ पर रोका, मतलब, it is believed that, in the morning, except Shiva, none of them could wake up, so, he set out for Kashi alone, cursing others to be stone images, मतलब, क्योंकि सब कोई सोय हुए थे, ठीक है, तो उनको गुसा आ गया, उन्होंने श्राब दे दिया, तो सब कोई stone image बन जाओ, समझ रहाँ बात, तो ये है, Next, Customs Act 1962, News में है, क्यों, क्योंकि 60 years उसने complete किया है, इसी विए, इसके बारे में हम लोग discuss करने वाले हैं, So, Customs Act 1962, इसको इनक्ट किया गया था, various objectives के साथ, जैसे, foreign exchange, मतलब, imports को restrict करना, I mean, restrict the imports for conserving foreign exchange, मतलब, one of the aim was this, exports को regulate करना, साथ ही साथ, protect करना हमारे imports और exports of goods, जिस से achieve किया जा सके, हमारे government के policy के objectives को, safeguard करना domestic trade को, prevent करना dumping को, right, protect करना industries of India from unfair competition from the other countries, और साथ ही साथ, smuggling of goods and activities को भी prevent करना, coordinate करना legal provisions with other laws, जैसे, foreign trade act, foreign exchange regulation and FCRA, ठीक है, तो इन सब चीजों से के साथ भी काम करना, right, now, अगर देख लीजेगा, आप customs act 1962, basically customs department का जो mascot है, वो blue swan है, जिसको हम लोग officers huns भी कहा जाता है, now, यह क्या symbolize करता है, यह symbolize करता है, purity and knowledge of customs को, देखो, आपको पता होना चाहिए, यह that blue swan की जो है, एक खासियत है, that, वो milk को extract करता है, from the mixture of milk and water, right, मतलब, इसके थूँ यह बोला जाना चाहिए, बोला जा रहा है, that customs जो है, customs differentiate करता है, between good and evil, और साथ ही साथ, identify करता है, और prevent करता है, illicit activities of smuggling, narcotics, duty visions, etc, etc, next, down to earth का, यह news है, regarding phorabot, एक fossil को short करने वाला device, robot, हम बोल सकता है, right, देखो, यह एक ऐसा नया technology है, जो क्या, automatically short कर सकता है, manipulate कर सकता है, और identify कर सकता है, microscopic marine fossils, इसके significance क्या है, significance अगर देख लीजेगा, तो again, पहले ही बोला, किसको short करता है, इन fossils को, जिनका नाम है, forums, या फिर, phora minifera, right, यह simple, microorganisms है, जो क्या secret करता है, tiny shells, they have existed on the ocean floor, for more than 100 million years, in fact, they leave behind their shells, when they die, जब यह मर जाता है, तो वो अपने shells को leave behind कर देता है, अब इनी shells को, जो है, scientists study करते हैं, और उन्हें पता चलता है, that oceans, जो बना था, जब भी बना था, किस time, किस type of, you know, lives, तब उस समय alive थी, तो यह सब चीजें पता किया जाता है, right, तो इसी लिए बोला गया है, that इसका accuracy rate है 67%, और फोराबोर्ट आटोमेट करता है, इन यह सारे tedious process को, different types of forum species thrive in the ocean environment, and physical inspection and shorting of forums require human time and effort, right, तो इसी लिए इस फोराबोर्ट टेकनलोजी के थ्रू जो है, बहुत कुछ automate हो जाएगा, right, मतलब जो human अपने से करती थी, time taking होता था, है न, human effort लगता था, वो human effort बहुत कम लगेगा, right, और जादा accurate हमें informations भी मिलेंगे, उससे हमें पता चलेगा, that किस types के forums जो है, किस, you know, age में बने होंगे, किस type, मतलब, I mean, overall ocean, जो floor की morphology भी के बारे में भी हमें थोड़ा कहीं न कहीं पता चल सकता है, right, next, एक मिटी और शावर के बारे में हम लोग discuss करने वाले हैं, इसका नाम है, Geminids, वैसे, दोस्तों, अगर देख लिए है, Geminids, एक constellation भी है, right, so, anyways, अब news में क्यों है, क्योंकि 13 और 14 December में कहा जा रहा है, यह Geminids हमें आश्मान में प्रॉपरली दिखेंगे, right, now, यह meteor shower है क्या, यह basically celestial events है, जहाँ पर बहुत सारे meteors को आप originate कर सकते हैं, from one point in the night sky, एक ही region में बहुत सारे तूटते हुए तारे आपको दिख सकते हैं, right, meteors, क्या होते हैं, यह fragments of comets होते हैं, जैसे वो कोई Earth का atmosphere में इंटर करते हैं, तो बर्न अप हो जाते हैं, क्यों भई, क्योंकि Earth का atmosphere जो है, friction, frictional force लगाता है, इसी लिए, right, now, यह जो जमिनेट शावर के बारे में देख रहे हैं, यह meteor shower, इसकी क्या खासियत है भई, देखो, इसकी खासियत यह है, यह produce करेगा, around 100 to 150 meteors per hour for viewing, unlike most meteor showers बोला जा रहा है, they originate not from comet, but from an asteroid, जी हाँ, वैसे, तो हम जादातर meteor comet से originate करते हुए देखते हैं, बट यह एक asteroid से originate होगा, जिसका नाम है, 3200 Pheenthon, right, तो इसको वैसे, 3200 Pheenthon जानम का जो comet है, इसको discover किया गया था, 1983 में ही, और इसको Greek mythology के एक character के नाम के उपर में रखा गया था, जिसका नाम था Pheenthon, right, so, बोला जा रहा है, as the 300 Pheenthon moves closer to the sun, जैसे भी वो sun को orbit करते करते हैं, उसके सामने पहुचेगा, तो rocks जो है, उसको तूट जाएंगे, तो वो जो break of rocks है, वो earth के atmosphere में घुसके, हमें इस टाइप के Geminids नाम के, मिटी और शावर देखने को मिल रहा है, right, next, India Internet Governance Forum 2022, recently conclude किया गया था, इसलिए ये live news में भी था, तो देख ले थे हैं, इसके related India में जो कंड़ किया गया, उसका इंडिया का status किया है, government ने बोला, ते देखो भाई, 5G, जो है न, and the largest rural broadband connectivity project, जिसका नाम है भारतनेट, वो constitute करेगा, global internet का one of the single largest presence, right, in fact, India is the largest connected nations in the world, जिसमें 800 million broadband users से भी जादा है, और future में और भी बढ़ने वाले हैं, regulatory framework अगर देख लेजेगा, global standard cyber framework, जो है, वो expect किया जा रहा है, to catalyze the Indian internet and the economy, internet governance के बारे में गर डिसकस करें, तो ये consist करती है, system of laws, rules, policies and practices, जो क्या dictate करती है, how its board members manage and oversees the affairs of any internet regulatory body, इंडिया के IGF के बारे में, अगर इंटरनेट governance forum के बारे में बात करें, तो ये initiative है, which is associated with again, United Nations का internet governance forum for policy discussion, और इंडिया ने host किया था for the first time, इस IGF को in the year 2021, internet governance forum के बारे में गार और भी देखें, तो ये लेट किया जाता है by United Nations, और ये multi-stakeholder forum है, जो क्या promote करता है, conversation about policies and the issues related to internet governance, इसको announce किया गया था 2006 में by United Nations Security General, याद होना चाहिए, anyways, आगे बढ़ता है, PAB का ये news है regarding environment, education, awareness and training, ये एक central sector scheme है, जिसको implement किया गया था, बाइए Ministry of Environment, Forest and Climate Change, और इसका main objective था, कैसे हमारे देश में promote किया जा सके awareness related to environment, students को mobilize किया जा सके और उनके participation को ensure किया जा सके regarding environment related to any conservation program, राइट, इस पूरे environment education, awareness and training program के बगने में अगर बात करे, सो इसके अंदर grant in aid प्रोवाइड किया जाता है, है ना, अंडर दा national green crops program, जिसके थाइट फॉर्म किया जाएगा, more than 1 lakh eco club, वरियस रीजन में, साथ ही साथ, national nature camping program भी conduct किया जाता है, इस grant in aid के थूँ, जिसके थूँ, nature camps में, जो के protected areas में बनाया जाता है, वहाँ पर field visits करवाया जाता है, various beneficiaries का, जैसे students हो गया, जैसे researchers हो गया, right, so, overall अगर हम लोग बोले, तो ये environment education को promote करता है, environment education के related awareness, लोगों के actions, उनके attitude, सब चीज को govern करने का काम किया जाता है, right, next, restoration barometer report 2022, IUCN के द्वारा release किया गया था, ये report highlight करती है, the use of restoration barometer tool, as the only tool, currently जो के use किया जा रहा है, government जिससे, track किया जासे के progress, on the implementation of restoration targets, restoration barometer report 2022, ये highlight करता है, that across 18 countries, investment किया गया है, of 26 billion, जिसके तहत, 14 million hectares of degraded landscape, जो पहले थे न, उसको restoration में लाए जा रहा है, restoration, ecological restoration का main name पता है, क्या होता है, जिससे, कोई भी region के ecosystem को, recreate किया जा सके, initiate किया जा सके, या फिर, उनके recovery process को, accelerate किया सके, इसलिए तो restore करते हैं हम लोग, right, now, restoration plans अगर देख लोगे, तो various कैसे किया जाता है, policies, plans, institutions के तुआरा, right, financing provide करवाई जाती है, technical planning provide करवाई जाती है, monitoring systems ensure किया जाता है, और इसके through further, जो areas of land, जो है, उसको restore किया जाता है, साथी साथ, climatic impacts को reduce किया जाता है, biodiversity में जो negative impact है, उसको reduce किया जाता है, और यही नहीं, इसका socio-economic impact भी है, jobs भी तो create होती है, if you are doing this thing, तो कैसे करोगे भई, सारा robots से थोरो ना करोगे, इंसान का तो involvement चाहिए न, job तो ultimately create हो गाई, right, so these are the various indicators of, restoring barometer reports, anyways, आज आते हैं MCQs में जोस्तों, कल का MCQ में पूछा गया था, like GPS navigation system of USA, navigation system of European Union is known as, क्या था, सही answer, Galileo, Glonass किसका था, बताए तो नीचे comment section में, Baidu किसका था, Naviq तो चलो इंडिया का है, चलो यह बताओ, नीचे comment section में, Glonass किसका था, और Baidu किसका था, यह नीचे comment section में, लाँ तरशावर, lightning around northern poles, and constellation of artificial satellites. नीचे comment section में, बिलकुल अपना सही answer लिखेगा, वे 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 वाबवादी वादी बादी काम था, थांक यह वे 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 था, थांक यूच पूर दिसक्शन.